अभी बता रहा हूं, the broken news तगड़ा चलेगा। जो भी देखेगा, no matter he or she is surely not going to hate this show. To be really honest, मैंने है ना इस शो से बिल्कुल भी एक्सपेक्टेशंस रखी नहीं थी। मुझे ऐसा लगा था कि ये शो उतना दमदार होने नहीं वाला है, बस अभी आया है और फिर चले जाएगा। बट क्या हो रहा है और क्या होने वाला है इसका आपको कोई भी अंदाजा नहीं है। बताऊंगा अपने थॉट्स, लेकिन उससे पहले story plot. The Broken News is following Radha and Amina from Awaaz Bharati, जिनका news channel Josh twenty four seven के कंपैरिजन में बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा है, क्योंकि उनका कहना है कि हम साफ और सुथरी न्यूज देंगे, बट इस रेस में टी आर पी गेन कर रहा है जोश ट्वेंटी फोर सेवन। लेकिन आवाज भारती की प्रोड्यूसर राधा को एक ऐसा स्कूप मिलता है जो टोटली आवाज भारती का हिस्ट्री बदल देगा। लेकिन उसके चक्कर में उनको क्या क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है और एंड में कौन जीतता है टी आर पी की रेस, वो आपको शो देखकर पता करना होगा। मैंने जो आपको Storyplot बताया है ना, वो बहुत ही क्लीन वर्जन बताया है, क्योंकि शो में इससे ज्यादा कुछ हो रहा है और शो जिस टेंजेंट पे जा चुका है ना, उसके बारे में आप प्रेडिक्ट भी नहीं कर सकते। मुझे है ना ऐसा लगा था कि स्टोरी बड़ा तो होगा, लेकिन इतना बड़ा कंट्रोवर्शियल और इतना बड़ा फसाड बन जाएगा ये मैंने सोचा नहीं था। The broken news ना बहुत ही स्लाइड वे में स्टार्ट होता है। चार एपिसोड तक आपको लगा कि अच्छा मुझे समझ आ रहा है कि मीडिया एंड न्यूज इंडस्ट्री कैसे है ना अपने गिमिक्स हथियाती और कैसे काम करती है। बट उसके बाद शो हर एपिसोड के बाद कुछ ऐसे सस्पेंस एंड मिस्ट्री क्रिएट करता है कि आपके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन ही रेज होंगे कि ये कौन है और यहाँ पे भसड़ का रियल मोटिव क्या है। And here the plot thickens. Complications and twist इस वे में ऐड किए गए हैं कि जो हमारा you know intriguing level है वो हर वक्त इनहेंस होता रहता है। ऑल्सो स्क्रिप्ट के पास ऑफर करने के लिए इतनी सारी चीजें कि हम लोग एज पर ही होते हैं कि भाई इसके आगे क्या होने वाला है। And trust me when I say this कि the Broken News is the best developed show of Zee five, क्योंकि इधर ना कैरेक्टर्स का यूज भी आपको बहुत अच्छे से दिखेगा। कोई भी ऐसा कैरेक्टर आपको नहीं लगेगा कि ये हॉलो है और वो स्टोरी में कुछ ऐड नहीं कर रहा है। Every single character is adding something to the story which literally makes the show more engaging. Her minute details को स्क्रीन पर अच्छे से शोकेस एंड स्टैब्लिश किया है ताकि कहीं भी कुछ भी ऐसा लूपहोल सा नहीं निकले। And the ultimate thing is that कि हर एपिसोड में कुछ ना कुछ ऐसा यूनिक सा हो जा रहा है जिसकी वजह से अपनी खोपड़ी ना हिल जा रही है कि भाई अब क्या होने वाला है। और मैं सही बता रहा हूं आपको कि आप आइडिया नहीं लगा सकते हो कि एंड में जाके स्टोरी और कितनी ज्यादा ट्विस्टेड हो जाती है। Moving ahead with performances, so Sonali, Jaideep and Shriya totally nailed it. The trio was awesome. Sonali का जो क्लास है वो इतना क्लासी लगा है देखने में कि मैं आपको बता ही नहीं सकता। She is frustrated but she is also wearing a mask, वो भी डे लाइट में, जिसके बारे में किसी को कुछ भी नहीं पता है। एंड जिस मेच्योरिटी के साथ उन्होंने खुद को हैंडल किया है शो में, मजा आ गया उसे देख के। इवन दो जयदीप वो साइकोनेस होता है ना, जहां पे हम खुद को समझते हैं कि हमारे सामने कोई भी कुछ भी नहीं है, he has that attitude and he also knew it कि उन्हें कब स्क्रीन पे डोमिनेट करना है और कहां पे नहीं करना है। और ये ट्रांसफॉर्मेशन मुझे उनका बहुत ही ज्यादा अल्टीमेट लगा। Apart from this, Shreya is totally enthusiastic. She has that knack कि जो कुछ भी हो रहा है इधर, I deserve whatever I do. इसके अलावा बाकी के supporting cast like Taaruk, Faisal and Sangeeta also played a gentle role. बात करें डायरेक्शन की तो आपको पहला शॉट देखते ही ना समझ आ जाएगा कि अच्छा चलो इस शो में ना एक चीज तो अच्छी है कि डायरेक्शन अच्छा होने वाला है। Mainly the broken news news segments के अराउंड भी है, तो वहां पे जो शॉट्स लिए गए हैं वो टोटली फोकस्ड एंड क्रिस्पी से लगते हैं। बट हाँ, यहाँ पर ना ये जरूर बोलूंगा कि डायरेक्टर ने बिल्कुल रिस्क नहीं लिया है। यहाँ पे कुछ एडिशनल शॉट्स ऐड किए जा सकते थे, but that is not there. Also show थोड़ा बहुत बैक एंड फोर्थ भी जाता है, जो जेन्युइनली मेसी नहीं लगता है। लेकिन यहाँ बात करें सी जी आई की तो that is not up to the mark, क्योंकि कुछ कुछ जगह ऐसे सीन्स है जहां पर एक्टर्स के फेस या स्किन पर ग्रीन स्क्रीन रिफ्लेक्ट होता हुआ दिख रहा है। So at the end I will just say the broken news is totally sensational and wild, and by noticing all that I am going to say the broken news is.
बोले तो बोले तो झकास।
वीडियो पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि तुम्हें ये शो कैसा लगा, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना as always है।
Thank you so much for watching this video till the end and don't forget to subscribe my channel.